नैरेटिव में अब देखिए, जैसे ये एक नया चल पड़ा कि संविधान बदलने वाले हैं और ये अचानक से उन्होंने कहा और वो पिक कर गया।
पिक कर गया था तो मैं नहीं मानता हूं, लेकिन इस देश में ऐसा भी झूठ चल सकता है। सिर पैर नहीं है कुछ नहीं जी। सवाल ये पूछना चाहिए, चर्चा, इस देश में सबसे पहले संविधान के साथ खिलवाड़ किसने किया? पंडित नेहरू ने किया। पहला संविधान में उन्होंने जो अमेंडमेंट लाए वो फ्रीडम ऑफ स्पीच को रिस्ट्रिक्ट करने वाला लाए, यानी वो लोकतंत्र के भी खिलाफ था, संविधान के भी खिलाफ था। दूसरा, उनकी बेटी लाई, प्रधानमंत्री थी वो। बेटी ने क्या किया, कोर्ट ने जजमेंट दिया कि भाई आप पार्लियामेंट में नहीं रह सकते, तो कोर्ट के जजमेंट को उलट कर दिया। देश में आंदोलन चला तो उन्होंने इमरजेंसी लगा करके सारे सब अखबारों को बंद कर दिया। इमरजेंसी का एक फ़ायदा हुआ, अरुण पुरी को India Today का जन्म हुआ। उसके बाद उनके बेटे आए, साहबानों का जजमेंट आया, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को उलट दिया, वे संविधान को बदला उन्होंने। फिर उन्होंने एक कानून लाए, जो कानून था मीडिया पर रिस्ट्रिक्शन का। देश भर में विपक्ष थोड़ा मजबूत हुआ था, मीडिया भी वाइब्रेंट होने लगा था, सब टूट पड़े कि हम फिर से इमरजेंसी नहीं आने देंगे। डर करके मारे उनको फिर वो विड्रॉ करना पड़ा। फिर उनके साथ बेटे आए तो रिमोट कंट्रोल से सरकार चल रही थी, रिमोट कंट्रोल सरकार गई, प्रधानमंत्री भी थे पद पर। संविधान के कोख से कैबिनेट बनी थी, उस कैबिनेट ने एक निर्णय किया और एक शाहजादा प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला करके कैबिनेट के निर्णय की धज्जियां उड़ा देता है। इतना ही नहीं, कैबिनेट फिर अपने मुद्दे को रिवर्स कर देती है। इसका मतलब यह हुआ कि एक ही परिवार के चार लोगों ने अलग-अलग समय पर संविधान की धज्जियां उड़ा दी हैं। उन लोगों को संविधान के लिए इस प्रकार की गंदी हरकतें करने का जमाना चला गया।